हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel HSC tips में स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Scaffolding Clamps के बारे में। इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे clamp क्या है, clamp कितने प्रकार के होते हैं और साथ ही जानेंगे प्रत्येक clamp का सेफ वर्किंग लोड कि उसका लोड कैपेसिटी कितना होता है। तो आइए वीडियो को सीधे स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे clamp क्या है, what is clamp. Clamp एक प्रकार का मटेरियल होता है जिसका उपयोग Scaffolding के जो भी पार्ट्स होते हैं उसको सिक्योर करने के लिए या फिर जोड़ने के लिए यूज किया जाता है। इसको कपलर भी बोला जाता है। अब हम बात करेंगे Types of clamps के बारे में एंड साथ ही जानेंगे प्रत्येक clamp का सेफ वर्किंग लोड भी। तो आइए स्टेप बाय स्टेप जानते हैं। फर्स्ट है आपका राइट एंगल कपलर। इसको फिक्स्ड कपलर या डबल कपलर के नाम से भी जाना जाता है। इसका उपयोग किसी वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल पाइप को कनेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है। That mean जब भी हम किसी भी पाइप को 90 डिग्री एंगल पे अगर हम कनेक्टिंग कर रहे हैं तो वहाँ पे राइट एंगल कपलर अर्थात कि, अ, फिक्स कपलर का यूज करते हैं। ओके, जैसे कि आपका लेडजर हुआ, ट्रांजम हुआ, रेलिंग हुआ, ठीक है, इन सबको कनेक्ट कर रहे हैं तो वहाँ पे फिक्स्ड कपलर का यूज करते हैं। इसका safe working load 6.3 kilo newton that mean 630 KG होता है। ओके, सेकंड है स्विवेल कपलर। स्विवेल कपलर का यूज हम वहाँ पे करते हैं जहाँ पे भी अपने को क्रॉस में अगर किसी ट्यूब को जोड़ने का है तो उस स्थान पे हम स्विवेल कपलर का यूज करते हैं। अर्थात कि जहाँ पे भी एंगल अगर बनाना है, ट्यूब क्रॉस डायरेक्शन में यूज करने का है तो वहाँ पे इसका यूज किया जाता है, जैसे कि क्रॉस ब्रेसिंग को जोड़ते हुए। ओके, इसका सेफ वर्किंग लोड 5.3 किलो न्यूटन अर्थात 530 केजी होता है। Okay, next third point sleeve coupler. इसको बॉक्स clamp भी बोला जाता है। इसका उपयोग दो ट्यूब को आपस में जोड़ने के लिए किया जाता है। ट्यूब का लेंथ बढ़ाने के लिए दो ट्यूब को या तो हॉरिजॉन्टल या फिर वर्टिकल दोनों ही पोजीशन में जोड़ने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ओके, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं यह एक बॉक्स clamp है, दोनों साइड से हम पाइप को, अ, लॉक करते हैं इसके द्वारा। ठीक है, इसका safe working load 3 kilo newton अर्थात कि 300 केजी होता है।
Okay,
next putlog coupler. Putlog coupler का उपयोग प्लैंक को ट्रांजम के साथ फिक्स करने के लिए यूज किया जाता है। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं यह एक पुटलॉक कपलर है। इसका जो सेफ वर्किंग लोड होता है 0.53 किलो न्यूटन अर्थात 53 केजी होता है। Next joint pin clamp. इस clamp का उपयोग दो ट्यूब को आपस में जोड़ने के लिए यूज किया जाता है। इसमें क्या होता है कि जो आपका ये बोल्ट देख रहे हैं ये क्या करता है, उसको टाइट करने पे जो पाइप होता है उसको कंप्रेस करता है। इस प्रकार से ये जो ट्यूब होता है दोनों को जोड़ता है। Okay, next ladder coupler. Ladder coupler का उपयोग लैडर को फिक्स करने के लिए यूज किया जाता है। जब भी हम Scaffolding erect करते हैं तो अपने को चढ़ने के लिए लैडर यूज करते हैं, फिर उस लैडर को गिरे ना उसके लिए सिक्योर करना होता है, इसलिए हम अपने रेलिंग से या फिर जो हमारा ट्यूब होता है उससे लैडर को सिक्योर किया जाता है। ओके, इसका जो सेफ वर्किंग लोड होता है 5.5 kilo newton that means 550 kg होता है। Next beam clamp. Beam clamp का उपयोग scaffolding ट्यूब को किसी स्ट्रक्चर या फिर किसी बीम से जोड़ने के लिए यूज किया जाता है। अर्थात जब हम अपने scaffolding का इरेक्शन करते हैं तो वो टॉपलिंग ना हो, इसके लिए हम क्या करते हैं, उसको किसी फिक्स स्ट्रक्चर से या फिर किसी बीम से उसको फिक्स करते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जब भी हम बीम clamp का उपयोग करते हैं वहाँ पे एक साथ में दो clamp का यूज करते हैं, ठीक है। इसलिए दो clamp का यूज करते हैं ताकि वो दोनों तरफ से उसको सिक्योर कर सके और टॉपलिंग होने से रोक सके। इसका safe working load 30 kilo newton that mean 3000 KG होता है। तो दोस्तों इस प्रकार से मैंने अपने इस टॉपिक को इस वीडियो के माध्यम से कवर किया। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस को नहीं देखा है जिसमें मैंने scaffolding से रिलेटेड एवरी टॉपिक्स को कवर किया है, जो कि तीन वीडियो में मैंने पूरा कवर किया है, इसमें scaffolding components के बारे में पूरा डिस्कस किया है, scaffolding के टाइप्स के बारे में डिस्कस किया है, कैसे कैसे scaffolding का इरेक्शन करते हैं, एक एक स्टेप्स को मैंने उसमें बताया है। तो अगर आपको वहां से जाके देखना है तो देख सकते हैं, ओके। जिसका लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, तो आपके यहाँ क्लिक करिए और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, अपना जो भी अच्छा लगे चैनल क्लिक करिए, वीडियो देखिए और अपने आप को इम्प्रूव करिए। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपके लिए यूजफुल था। कैसा रहा यह वीडियो कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो कृपया इसे Subscribe करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। तो दोस्तों मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपने टीम का ख्याल रखें। धन्यवाद।